नमस्कार साथियों इस वीडियो में आज हम मुहावरों की विसेश्थाओं के बारे में जानेंगे मुहावरों की विसेश्थाएं हमारी पहली विसेश्था है मुहावरे में सब्दों का लक्षार्थ ग्रहन किया जाता है वाच्चार्थ नहीं पहली विशेश तक क्या है? मुहावरों में सब्दों का लक्षार्थ ग्रहन किया जाता है, वाच्चार्थ नहीं जैसे तलवार की धार पर चलना तलवार की धार पर चलना का अर्थ है जोकिम भरा या कटिन काम करना तलवार की धार पर चलना का अर्थ है जोकिम भरा या कठिन काम करना इसमें मुख्य अर्थ का बोध मुहावरे सक्ती से ग्रहीत किया गया है मतलब मुहावरे सक्ती से लिया गया है इसमें मुख्य अर्थ का बोध मुहावरे सक्ती से ग्रहीत किया गया है मुहावरे की सब्द योजना में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता मुहावरे की जो सब्द योजना होती है उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है मुहावरे की सब्द योजना में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है इसके बाद में अगली हमारी मुहावरे की विशेष्ता है मुहावरे अर्थ ज्योतन में रूड हो जाते हैं मुहावरे अर्थ ज्योतन में रूड हो जाते हैं नए मुहावरे की रचना सहजता नहीं हो सकती मुहावरा निर्मान भासा की सदत विक्सित परंपरा निदी है अब इसी के आधार पर कहा गया है जैसे मुहावरा अर्थ ज्योतन में रूड हो जाता है न इसी आदर पर कहा गया है मुहावरा निर्मान भासा की सतत विक्सित परंपरा निदी है अगली हमारी विशेषता है मुहावरों का प्रयोग सदेव वाक्य में किया जाता है मुहावरों का प्रयोग सदेव वाक्य में किया जाता है मुहावरों का प्रियोक सदेव किस में किया जाता है तो वाक्य में किया जाता है वाक्य में प्रियुक्त होने पर मुहावरा अपना अर्थ निस्पन होने पर ही अपने वेंजना परक अर्थ को इस्पस्ट करता है वाक्की में प्रियुक्त होने पर मुहावरा अपना अर्थ निस्पन होने पर ही अपने वेंजिना परक अर्थ को इसपस्ट करता है अगली विशेशता है हमारी मुहावरे के सब्द क्रम में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकता मुहावरों का जो सब्दों का क्रम होता है उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकता जैसे 9-2-11 होना दोस्तों इसमें 9-2-11 होना ये मुहावरा है तो ये इसी तरह से बोला जाएगा इसकी जगे 2-9-11 का प्रयोग किंचित सटीक नहीं हो सकता केने का मतलब ये है कि मुहावरे के सब्द क्रम में मुहावरे के सब्द क्रम में मुहावरे के सब्द क्रम में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकता 9-2-11 होना ये मुहावरा है तो 9-2-11 होना यही सटीक रहेगा 2-9-11 होना का अगर हमने यूज करा दोनों 11 अगर हमने प्रयोग किया तो वो किंचित सटीक नहीं हो सकता है अगली हमारी विसेशता है मुहावरे का वाक्य में प्रयोग करने पर उसका क्रिया रूप याद रखना है हमें मुहावरे का जब वाक्य में प्रयोग किया जाता है तो उसका क्रिया रूप क्रिया रूप लिंग वचन कारक आदी के अनुसार परिवर्तित हो जाता है किसके अनुसार परिवर्तित हो जाता है लिंग वचन कारक इनके अनुसार महावरे का क्रिया रूप परिवर्तित हो जाता है यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो अधिक सदिक सेयर करें लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद